देखिए, ये Saree cover के लिए एक पीस हमने कटिंग किया है, इसका मेजरमेंट है ये 21 इंचेस का है। हमें ये तैयार फैब्रिक 20 इंच बाय 15 इंच का हमें लेना है, लेकिन quilting करने से पहले हमने एक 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 इंच एक्स्ट्रा लिया। और आप यहाँ छोटे-छोटे ब्लॉक्स बना सकते हैं। मैं यहाँ 5-5 इंच के, अगर आप जल्दी, जल्दी में हैं और Saree cover बनाना चाहते हैं तो कैसे क्विल्ट करते हैं ये मैं इस वीडियो में आपको बता दूंगी। देखिए, ये मैं 5-5 इंच के और यहाँ 5-5 इंच के मैं लाइन ड्रॉ करूँगी पहले। देखिए, ये हमने 5-5 इंच के यहाँ से 2 और यहाँ से 3 लाइन ड्रॉ किए हैं। यहाँ आप छोटे-छोटे भी लाइन, अ, डिज़ाइन बना सकते हैं, लेकिन अगर आपको जल्दी है तो आपको कैसे करना है, इसलिए मैंने ये बड़ी डिज़ाइन बनाई है और इसके ऊपर हम सिलाई करेंगे। इसके साथ हमने ये, अ, छः एम एम का फोम लिया है और ये 120 जी एस एम का ये, अ, नॉन ओवन का फैब्रिक है, तो ये हमने नीचे की साइड में लिया। तीनों को साथ में हम सिलाई करेंगे। ये जो स्क्वायर मैंने बनाए हैं इसके ऊपर हम सिलाई करेंगे। देखिए, ये हम ये ऐसा वाला थ्रेड यूज़ करेंगे। ये बहुत सुंदर थ्रेड है, टूटता नहीं है। ये नाकोड़ा का थ्रेड है, 2000 मीटर का ये 55 रुपीज़ का आता है होलसेल में। और ये हम ऊपर मशीन में ये वाला थ्रेड जोड़ें, ल-, लगाएंगे और बॉबिन में ये थ्रेड, क्योंकि ये मैचिंग का है। और ये नीडल हमने ली है 18 नंबर की। देखिए, ऐसे हमने सिलाई की, 1 2 और 3 और यहाँ 1 और 2, 5-5 इंच के लिए है। यहाँ आप 2-2 इंच के भी छोटे-छोटे पीस ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ से हम सिलाई करेंगे, ये हम यहाँ क्रॉस में सिलाई करेंगे। इसके बाद ये हम यहाँ हमें नहीं करना है ये लाइन के ऊपर। इसके बाद ये लाइन हम करेंगे, इसके बाद ये लाइन छोड़ेंगे, यहाँ करेंगे, ये छोड़ेंगे। देखिए, ऐसे हमने यहाँ एक सिलाई की। यहाँ होने के बाद ये एक लाइन आती है, यहाँ हमें नहीं करना है, तो इसके आगे वाला, तो ये साइड हम, ये जो क्रॉस है वहाँ पर हम सिलाई करेंगे। कैसे, यहाँ हम सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ हमने सिलाई की, इसके बाद ये लाइन आती है, ऐसे ये लाइन आती है, इसको हम नहीं करेंगे। इसके बाद आगे की ये साइड यहाँ हम सिलाई करेंगे। देखिए ये जो लाइन आती है इसके ऊपर हम सिलाई करेंगे, यहाँ से यहाँ तक। देखिए ये हमने यहाँ से सिलाई की, यहाँ हमने ऐसे हमें नहीं करना है। तो ये होने के बाद ये ऐसे सिलाई है तो हम ऐसे करेंगे। देखिए यहाँ से ये जो कॉर्नर है, पहले हम यहाँ से यहाँ तक सिलाई करते हैं। यहाँ सिलाई की, ये लाइन जो आती है ये हम नहीं करेंगे, इसको छोड़ देंगे। इसके बाद यहाँ से सिलाई करेंगे। ये जो कॉर्नर है यहाँ से ऐसे यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ से हमने ऐसे सिलाई की, इसके बाद ये साइड हम नहीं करेंगे, ये साइड हम छोड़ देंगे। और ये होने के बाद यहाँ से देखिए यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। आपको जब भी सिलाई करना है तभी आप ऐसे लाइन ड्रॉ करके भी सिलाई कर सकते हैं। जैसे हमने ये लाइट सी लाइन ड्रॉ की है, हम यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। देखिए ये साइड हमने की तो हर एक ब्लॉक के ऊपर सिलाई आई है। ऐसे हम, हमारा ये quilting कंप्लीट हो गया। और जो मेजरमेंट है वैसा हम इसके बाद कटिंग करेंगे। कटिंग करने के लिए यहाँ हमें एक साइड में एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे, यहाँ पर भी हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे कॉर्नर पर। यहाँ और यहाँ हमने लाइन ड्रॉ की। लाइन ड्रॉ करने के बाद इसके ऊपर हम कटिंग करते हैं। दोनों साइड कटिंग होने के बाद यहाँ से हम 15 इंच लेंगे, यहाँ से 15 इंच लेंगे, एक लाइन ड्रॉ करेंगे और यहाँ से 20 इंच लेंगे, यहाँ से 20 इंच यहाँ लाइन ड्रॉ करेंगे और जो मार्क किया है इसके ऊपर कटिंग करते हैं। देखिए ऐसे ये quilting हमारा कंप्लीट हो गया। ऐसे यहाँ हमने बड़ी डिज़ाइन बनाई है, आप यहाँ छोटी भी डिज़ाइन बनाकर ऐसे क्विल्ट कर सकते हैं।